असलाम अमरीकम गाइस इस वीडियो में मैंने आपको बताना है कि हमारे पास डिफरेंट्स स्टेट्स दी हुई है नियु यार्क की तो हमने ना हर एक स्टेट में से मतलब अड्रेसेज भी निकालने है खुद पाकी हमने उनकी ओनर इंफो भी फाइंड करने है और दैन उनको स्टेट्स भी करना है अब मैं एक नियु यार्क जो हमारे पास टार्गेटेट सिटी है स्टेट है सौरी तो उसको मैं कलिक करता हूँ अब हमने ना हर एक अड्रेस इसका एकस्टाक करना है लेट स्पोस कि मैं कैसे करता हूं मतलब हमने नियु यार्क सेलेक्ट की अब निय पर पर इसे अड्रेस है न आप इन आप लोगों ने न इससे कॉपी करके और इस फॉर्मिट में हमने मतरब की अड्रेस देना जाए यह नी कि उस पहले जिपकोड जिपकोड के बाद स्टेट एंड दें परपरेटिये अब यह उपने करना है मैं इसको एकसरा किया उसके बाद नेक्स नेक्सक बारी है को अब बारी से को नेक्स्ट में उसको ओपनी नू लिंक कर दूँग और इसमें है दो अब्येसथेज तो अब दो कोपी करके के मैं शीट में pull up कोई दूंगा अब ये देखें यह यह आगा शीट में और यह second address और उसके बाद आपने भले बाद में extract कर ले या इस तना से आप करते हैं उसके बाद आपने जा करना है आपके पास आप लोगों के बाद जो के पहले इस काम को जाता है उनके लिए तो मुश्किल नहीं है सिर्फ extraction जो extract करना था वो different था लेकिन next जो हमारे पास कुछ new बंदे भी हैं उनके लिए ये बताद में जाता हूं कि प्रॉपर्टी डेस बठाना है आपने और मिलीसा का काउंट जिसके पास बना हुआ है वो तो ठीक है जिसके बास नहीं बना हुआ उसको बनाना पड़ेगा ये देखे state new york और उसके बाद आप इसको submit करें जब आप submit करेंगे तो आपको honor का address, honor name और honor का address मुझेगा ये honor name हो गया और उसके बाद next आगिया आपके पास honor address अब आपने honor address में क्या देना है एक honor address में city और दुसर state or zip code आप यहां तक copy करना है इससे आगे वाले हिससे नहीं copy करना है जिसने करने होंगे चलें कर लें लेकिन बाद में हम फिर भी remove कर लेंगे तो आपको फायदा नहीं ठीक है जो आपको property नहीं में लेगी ना आप उसक skip कर दोगी आप मैं इसको extract कर देता हूं तो आपने कोई भी property मतलब कोई property addresses जब आप अक्स्टक कर रहे हूं मतलब के website से तो आपने एक भी property address मिस नहीं करना और किसी चीज़ का फार्मेट मुझे गलत बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए क्योंकि फार्मेट की कोई भी गुझ गुझाश नहीं है एक थोड़ी सी भी गुझाश नहीं है कि हम उसको गलत कर ले क्योंकि हमारे पास हम काम प्रवाइड कर रहे हैं और हम नहीं चाहते कि हमारे जो clients हैं वो भाग जाएं तो आप क्येरफुल रहें यह लें यह true order की जगह पुट कर दें और उसके बाद आप mailing dashboard करते हैं ओके आई होब आप लोग समझ गियोंगे और अगर कोई फिर भी problem हो तो आप मुझे से पूछ लीजीगा थैंक्यू अलाहाफिस